हेलो एवरीवन, गर्मियों का मौसम कई पौधों के लिए अच्छा होता है, उसमें अच्छी ग्रोथ भी होती है और फूल भी आते हैं। ये कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिसमें पर्याप्त मात्रा में धूप की ज़रूरत होती है। ये सभी प्लांट अच्छी तरह ग्रोथ करें, इसके लिए इनको सही तरीके से और सही मात्रा में खाद दी जाती है। गर्मियों के मौसम में गोबर की खाद को सबसे अच्छा माना जाता है। ये किसी भी नर्सरी में मिल जाती है या फिर आप वर्मी कंपोस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, उसको आप ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। पर हमेशा ये fertilizer देख कर लेना चाहिए कि ये पुराने होने चाहिए, नई खाद प्लांट को ख़राब कर देती है। खाद देने के लिए सबसे पहले हमारे गमले में जो भी एक्स्ट्रा प्लांट आ गए हैं उनको हटा देना चाहिए। इसके बाद प्लांट के चारों तरफ जो मिट्टी टाइट हो गई है उसको थोड़ी खोद दें और उसको थोड़ी देर धूप लगने दें। गर्मियों के मौसम में एक दो घंटे की धूप भी पर्याप्त होती है जो मिट्टी में लग जाती है। इसके बाद fertilizer देने के लिए गमले की मिट्टी को चारों तरफ से धीरे धीरे खोद लें। इस बात का ख्याल रखें कि प्लांट की जड़ों को नुकसान ना हो। जितनी भी हम मिट्टी निकालेंगे, जो मेन स्टेम है उससे थोड़ी दूरी पर निकालेंगे और सभी मिट्टी को ऊपर थोड़ा कर देते हैं, जिससे किनारे किनारे एक गड्ढा बन जाता है गमले में। इसके बाद जो भी fertilizer हमको देना है, गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट, उसको इस बनाए हुए गड्ढे में किनारे किनारे पर डाल देंगे। और इसके बाद जो बीच में हमने मिट्टी इकट्ठी की है इसको खाद के ऊपर से ढक देंगे, जिससे जब भी हम पानी देंगे तो जो भी गोबर की खाद का न्यूट्रिशन होगा वो हमारे प्लांट में अच्छी तरह से मिलेगा। अगर ज़मीन में लगे हुए प्लांट को हमको खाद देना है, इस तरीके से आप उसमें भी कर सकते हैं। मेन ब्रांच के चारों तरफ एक गड्ढा बनाए और उसमें खाद डालें। पौधों को खाद देने के बाद पानी देना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे मिट्टी में नमी बनी रहती है और जो खाद का न्यूट्रिशन होता है वो प्लांट को मिलता है। अगर हमको छोटे गमलों में खाद देनी है तो उसके लिए हमको लिक्विड खाद का यूज़ करना चाहिए। इसके लिए वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद में दो तीन मग्गे पानी मिला दें एक छोटी बकेट में और फिर उसको छोटे गमलों में डालें। अगर गमले में इतनी जगह है कि उसकी मिट्टी को थोड़ा खोदा जा सकता है तो हम उसकी मिट्टी को थोड़ा हटा देंगे। इसके बाद हमने जो लिक्विड fertilizer तैयार किया है वो इसमें देंगे। अगर प्लांट ज़्यादा छोटा है तो डायरेक्ट लिक्विड fertilizer दिया जा सकता है, पर हमेशा एक बैलेंस मात्रा ही fertilizer की दें, वरना प्लांट ख़राब हो जाएगा। और एक सही समय पर दें, लगभग पंद्रह दिन में या एक महीने में आप ये काम करें, जिससे आपके सभी प्लांट हेल्दी होंगे और फूल भी आएंगे। आशा है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.